छत्तीसगढ़ के नारायणपुर में जिला प्रशासन कोरोना वायरस की रोकथाम के लिए लोगों को जागरूक करने में पूरी तरह से चौकस है। आलम यह है कि जिला नारायणपुर में एक भी कोरोना वायरस का पॉजिटिव केस नहीं है। आपको बता दें कि कलेक्टर पी एस एल्मा ने मीडिया के प्रतिनिधियों को कोरोना वायरस संक्रमण एवं लॉकडाउन फोर के संबंध में जिले में अब तक की गई रोकथाम एवं अन्य गतिविधियों की जानकारी दी। उन्होंने मीडिया प्रतिनिधियों से चर्चा अपने कक्ष में की। उन्होंने बताया कि जिला नारायणपुर में एक भी कोरोना वायरस का पॉजिटिव व्यक्ति नहीं है, फिर भी इस कोरोना वायरस से लंबी लड़ाई चलेगी। उन्होंने लोगों को और जागरूक करने और प्रचार प्रसार करने में मीडिया प्रतिनिधियों से सहयोग किया और अधिक अपेक्षा की है। कलेक्टर ने बताया कि विगत एक मई से छत्तीसगढ़ सहित देश के विभिन्न राज्यों महाराष्ट्र, गुजरात, राजस्थान, मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश, झारखंड, उड़ीसा, तेलंगाना और भी कई राज्य के कामगार श्रमिकों, छात्र छात्राओं सहित अन्य लोगों को वापस लौटे हैं, जिन्हें विभिन्न क्वारंटाइन सेंटरों में चौदह दिन के लिए क्वारंटाइन में रखा गया है। उन्होंने बताया कि जिले में कुल चौदह क्वारंटाइन सेंटर बनाए गए हैं, जिनकी कुल क्षमता तेईस सौ पचास लोगों की है। एल्मा ने बताया कि नारायणपुर जिले के सोलह सौ अड़तीस लोग देश के विभिन्न राज्यों के शहरों में रोजी रोटी एवं अन्य कार्य करने गए थे, जिसमें आने के इच्छुक लोगों को लाने की कार्यवाही की जा रही है। जिला मुख्यालय नारायणपुर में पांच, छोटे डोंगर में दो, बेनूर में पांच और एकड़ा में दो क्वारंटाइन सेंटर बनाए गए हैं। वर्तमान में तिरासी व्यक्ति क्वारंटाइन किए गए हैं। कलेक्टर ने नारायणपुर जिले में शुरू की गई आर्थिक गतिविधियों के बारे में विस्तृत जानकारी देते हुए बताया कि शासन द्वारा जारी गाइडलाइन का पालन करते हुए जिले में महात्मा गांधी राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार गारंटी योजना के कार्य, वनोपज खरीदी, तेंदुपत्ता खरीदी, सरकारी निर्माण कार्य संचालित किए जा रहे हैं। इसके साथ ही लोगों की सुविधा के लिए पेट्रोल पंप, गैस एजेंसी एवं मेडिकल दुकान सामान्य दिवसों की भांति खोली जा रही है। समस्त दुकान, प्रतिष्ठान, बाजार के संचालन की अवधि में भी वृद्धि करते हुए प्रातः आठ से शाम पाँच बजे तक निर्धारित की गई है। प्रत्येक शनिवार एवं रविवार को जिले में संपूर्ण लॉकडाउन रहेगा। जिले में कोरोना वायरस से बचाव हेतु धारा एक सौ चौवालीस के समय में वृद्धि की गई है। अब इकतीस मई तक धारा एक सौ चौवालीस लागू रहेगी। नारायणपुर से संवाददाता गेंदलाल मरकाम की रिपोर्ट।
के मजदूर हैं जो गए हुए थे अपने जिले से, वो वापस आ रहे हैं और शासन ने पूरी तरह से जितने भी बाहर मजदूर काम करने गए थे या हमारे आम जनता, नागरिक या छात्र फंसे हुए थे उसको लेके आ रहे हैं या अस्पताल से आ रहे हैं, उनको अनुमति दी गई है। जिले में आने के पश्चात उनको हम लोग चौदह क्वारंटाइन सेंटर बनाए हैं और उन क्वारंटाइन में सेंटर में सारी सुविधाएं जो यथासंभव हम लोग कर सकते हैं यहाँ पर, वो रहने के, खाने पीने की, बिजली, पानी और छोटी छोटी आवश्यक दैनिक आवश्यकता की चीज़ें हैं, वो सारी व्यवस्था किए हुए हैं। और अभी वर्तमान में जो तीन चार सेंटर हैं जिसमें हमारे मजदूर वर्ग या व्यक्ति लोग क्वारंटाइन सेंटर में हैं। इसके अतिरिक्त एक सेंटर है जहां पर I T B P के अधिकारी लोग को भी हमने क्वारंटाइन करके रखा हुआ है और सारी व्यवस्था वहां पर की गई है। ड्यूटी भी हम लोग लगाए हैं ताकि कोई मजदूर वर्ग या कोई व्यक्ति बाहर ना जा सके या फिर घर में जा ना सके, कोई उनसे मिलने भी आए तो प्रॉपर फिजिकल डिस्टेंसिंग से उनको बातचीत कर सके, इस टाइप का हम लोगों ने कहा है। और सारे समझाई दी गई है जितना भी कोविड नाइन्टीन के लिए दिशा निर्देश हैं सबको हम लोगों ने समझाया है, उनके घर वालों को, उनको खुद को, हमारे ड्यूटी लगाए हैं उनको, और हेल्थ कर्मचारियों को तो ऐसे ही पता है, सारा चीज़ हमने बता उनको रखा हुआ है।
ऐसे ही लेटेस्ट खबरें पाने के लिए बेल आइकन को क्लिक कर हमारे चैनल को लाइक, शेयर एंड Subscribe करें। धन्यवाद।